Hello guys, kaise hain aap log? mera naam hai Deepak Singh aur Main Swagat karta hun aapka apne is YouTube channel Mr plumber and electrician में। तो गाइस, आपने आज थंबनेल देखा होगा, आज इस वीडियो में आपको क्या सीखने को मिलेगा। तो गाइस, ब्लॉकेज से बचना है तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। ड्रेनेज किस तरीके से डाला जाएगा इसके बारे में आज आपको कंप्लीट बता दूंगा, और कुछ भी मेरे से रह जाए तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आपने देखा कि मेरे थंबनेल में ब्लॉकेज का कारण क्या बनता है, उस चीज़ के बारे में मैंने उस रिलेटेड मैंने ये थंबनेल में दिखाया है। तो गाइस, यहाँ आपको मैं आज इस वीडियो में कंप्लीट बताऊंगा। तो मैं गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, जिससे आपको पूरी नॉलेज मिल सके। और बेल आइकन ज़रूर दबाना, सब्सक्राइब भी करना, और जो भाई चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करना। सो वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम चेक करेंगे कि टी अच्छी रहती है या वाई टी। तो गाइस, ये है हमारी सिंपल टी, जिसको हम टी बोल देते हैं। इस तरीके से ये इसका साइज है, तो इसको हम टी बोल देते हैं। तो मान के चलो इसमें हम इधर हमारा नैनी ट्रैप लग जाता है जा कर के, इधर भी हमारा नैनी ट्रैप लग जाता है, तो इस साइड से हमारा आउट है। तो क्या होगा कि इस जगह से काफ़ी कचरा आ रहा है, इस पाइप में से काफ़ी, ये मान के चलो ये किचन का पाइप आ रहा है इस जगह, इस साइड से, तो इस साइड से हमारा bathroom का पाइप आ रहा है। तो हम इस जगह से इस नैनी ट्रैप के ज़रिए से थोड़ा थोड़ा कचरा आता है जो कि सीधा आकर के एकदम इसमें लगता है। कुछ पानी इस साइड चला जाता है, कुछ पानी इस साइड चला जाता है। आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे, क्योंकि कुछ पानी इस साइड चला गया, कुछ पानी इस चल, इस साइड चला गया। अगर आपकी पाइप में थोड़ा सा स्लोप है तो फिर वो इधर गया पानी धीरे धीरे इस साइड को चलेगा, तो जो कचरा होगा उसकी स्पीड कम हो जाएगी और पानी की स्पीड ज़्यादा हो जाएगी। क्योंकि स्लोप देने का भी एक कारण होता है, अगर आप स्लोप ज़्यादा देते हो तो कचरा बीच में रह जाता है, पानी निकल जाता है, तभी ब्लॉकेज का चांस ज़्यादा आता है। तो जब आप सही तरीके में सही डाल देंगे तो कभी भी आपके कचरा नहीं अटकेगा, कभी भी ब्लॉकेज नहीं आएगी। तो अब मैं आप, आप समझ चुके होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि अगर इस साइड से पानी आता है तो एकदम देखना यहाँ पे आके सीधा इस जगह पे लगेगा, आपको दिख रहा होगा इस जगह पे लगेगा, फिर उस साइड जाएगा, फिर कुछ इस साइड जाएगा, फिर जो इस साइड से कुछ कचरा आ रहा है तो वो भी इस जगह पे आके धीरे धीरे वो रुक जाता है। तो आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि टी का यूज़ जो करते हैं वो इस कारण ब्लॉकेज शुरू हो जाती है जहाँ पे हम टी यूज़ करते हैं। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा वाई टी का रिव्यू। पहले आपको टी का कंप्लीट दिखाता हूँ। ये टी है, इसमें जैसे मर्जी हम पॉइंट जोड़ देते हैं, चाहे इधर से जोड़ लो चाहे इधर से जोड़ लो। कुछ भाई सोचते हैं कि यहाँ इधर से लगा लो उधर से लगा लो, पानी तो निकल ही जाएगा, बट ये बात नहीं होती।
अलग अलग थ्योरी है, अगर ब्लॉकेज से बचना चाहते हैं तो इस चीज़ को कम यूज़ किया करें, क्योंकि ये का ये उसी जगह पे यूज़ करें जहाँ के यहाँ पे नज़दीक ही हमारा कोई नैनी ट्रिप है, यहाँ से ऐसे यहाँ का पानी थोड़ा सा यहाँ निकला उसके बाद बाहर चला गया, जो साफ़ पानी के लिए यूज़ हो रहा हो या bathroom का नहाने वाला। जब किचन में तो कम से इस जगह को तो किचन में तो इस चीज़ को कभी भी यूज़ ना करें। तो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे तो टी की जगह टी है, वैसे इस तरीके से यूज़ लें तो काफ़ी बेस्ट है। ऊपर से आ रहा है, इधर से भी आकर के नीचे चला गया। बाहर इसको यूज़ कर सकते हैं ओपन में, या अपनी जो खड़ी लाइन होती है उसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट है। तो अब मैं फिर आपको वाई टी दिखाता हूँ, वाई टी का यूज़ किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो गाइस ये है वाई टी। अब मैं आपको उसी तरीके से बताऊंगा कि ये है bathroom का पाइप, जैसे यही था, ये bathroom का पाइप आ रहा है इधर से और इधर से आ रहा है किचन का पाइप। तो इस साइड से काफ़ी कचरा आ रहा है और जितनी स्पीड से उधर से पानी गिरा, वाई टी में क्रॉस होता हुआ ऐसे सीधा बाहर निकल गया और इधर से bathroom के अंदर से पानी आता हुआ इसमें सीधा बाहर चला गया। तो गाइस मैं आप, आप समझ रहे होंगे कि मैं आपको समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूँ कि वाई टी बेस्ट रहती है। और कुछ plumber बोलते हैं कि वाई टी के ज़रिए से 90 डिग्री हम नहीं बना पाते, उसका भी मैं अभी आपको सोल्यूशन बताऊंगा कि वाई टी के ज़रिए से 90 डिग्री कैसे बनाए। जैसे ये टी है हमारी, इस टी का तो 90 डिग्री बना हुआ है, जैसे हमने तो जैसे पॉइंट हमारा फाइनल नहीं होता कि उस जगह पे ही होगा, इस डायरेक्शन में होगा, बट जो हमारी टी है ये बिल्कुल हम उसी पॉइंट के सामने लगा देते हैं और आके पानी लगता है। ये वहीं पे यूज़ होती है ज़्यादातर, मैंने देखा है, क्योंकि खुद मैं करता भी रहा हूँ पहले, जब मेरे को थोड़ी नॉलेज I starting में, जब मैं जूनियर था। अब मैं थोड़ा सा और ऊपर जा रहा हूँ जैसे जैसे मालूम पड़ रहा है। तो मैं एक और बात बता दूँ कि कभी भी कोई बंदा मिस्त्री कंप्लीट नहीं बन पाता, उसको लाइफ में कुछ ना कुछ सीखने को मिल जाता है। तो वही मेरे को सीखने को मिला कि वाई टी बेस्ट है, तो मैंने वाई टी को लगाना शुरू किया। फिर मेरे को आया भी 90 डिग्री बनाना चाहिए इसको, तो 90 डिग्री बनाने के लिए मैंने हाफ एल्बो का यूज़ कर लिया। ये आप अब ये देखिए, ये वाई टी है, ये वाई टी है, ये 90 डिग्री के ज़रिए से, जैसे ये 90 डिग्री तैयार हो गया, ये देख सकते हैं आपके सामने, ये इस साइड, ये भी इस साइड। मैं आपको समझाने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि गाइस टी का यूज़ बहुत कम किया जाता है। वाई टी के ज़रिए से करेंगे तो कभी भी लीकेज नहीं, जो लीकेज का चांस तो कहाँ है, ब्लॉकेज का चांस कभी भी नहीं होगा, क्योंकि इस साइड से जितने प्रेशर से पानी जाएगा इस साइड से प्रेशर से निकल जाएगा, ना कि एकदम टी के ज़रिए से सीधा पहले लगेगा और थोड़ा बहुत कचरा इधर उधर जाएगा, फिर वो स्लोप के हिसाब से पानी गिरेगा। अगर आप वाई टी लगा देते पाइप में, आप आधा इंच का भी डाल देते दस बीस फीट में, तो वाइट लगाई होगी तो कभी भी ब्लॉकेज का चांस नहीं होगा। और कभी भी पाइप डालते हैं तो उसका सही तरीके से लेवल होगा, जो कि पाइप ऊंची नीची होगी तो फिर भी ब्लॉकेज का चांस रहता है। उस चीज़ को भी पूरा अच्छे तरीके से सेट किया जाता है। जैसे कि मैंने अलग वीडियो में बता रखा है किस तरीके से लेवलिंग की है, आप चाहे तो यूट्यूब में जाके देख सकते हैं मेरे इस चैनल में किस तरीके से लेवल किया जाता है। और गाइस आपने हमारी तकरीबन कितनी वीडियो देख ली जिसमें हम पी ट्रैप का ही यूज़ कर रहे हैं, वो काफ़ी बेस्ट है। पी ट्रैप सॉरी हमारी वाई टी का ही यूज़ कर रहे हैं, जो कि कभी भी दिक्कत नहीं आती, ब्लॉकेज का चांस नहीं रहता। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा भी आप वाई टी का यूज़ करें, साथ हाफ एल्बो लगा दें। हमारी हाफ एल्बो काफ़ी साथ में होते हैं जो, क्योंकि हर तरीके की होती है डायरेक्शन हम भी नहीं सेट कर पाते, बट ये हमारी जिस तरीके से हमने काम शुरू किया है, हम तो टेढ़े टेढ़े खड्डे तो खोद नहीं सकते, हम सीधे ही खड्डे खोदते हैं। तो वाई टी कभी नहीं पास होती, तो हम हमारे पास वाई टी नहीं है, सैनिटरी हमारे पास अभी तक पहुंची नहीं, तो हम पहले से ही खड्डे मारने शुरू कर देते हैं। तो वो मेजरमेंट लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि हमारा नब्बे डिग्री कहाँ बनेगा, फोर्टी फाइव किस तरीके बनेगा, वन सेवनटीन कहाँ पे बनेगा, वन सेवेंटी कहाँ बनेगा। तो इस चीज़ का हमें पहले से ही ध्यान रखना चाहिए कि वाई टी ही लगाएंगे तो इस तरीके से नब्बे डिग्री बन जाएगा, अगर सिंपल लगाएंगे तो उस तरीके से हम इस तरीके से नब्बे डिग्री नहीं बनेगा, इस तरीके से नब्बे डिग्री बनेगा। तो आपको समझ लगी चुकी होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें एल्बो यूज़ करना चाहिए या बैंड यूज़ करना चाहिए। तो गाइस ये है हमारे पास एक एल्बो तीन इंची का और ये है एक एल्बो जो बैंड तीन इंची का। तो ये कुछ भाई बोलते हैं कि बैंड लगा देना चाहिए, तो भाई इसमें देखिए, क्योंकि क्या होगा अभी ये हम लगाते हैं, ये कोई टी नहीं है, ये एक एल्बो है जो यहाँ से एकदम पानी आया तो इसने तो घूम ही जाना है, चाहे हम बैंड लगा लें चाहे हम इस एल्बो को लगा लें। क्योंकि कुछ भाई बोलते हैं ना बैंड से ब्लॉकेज नहीं होती, भाई ब्लॉकेज इससे भी नहीं कभी होगी अगर आप उसको अच्छे तरीके से यूज़ करेंगे तो, अच्छे ढाल से यूज़ करेंगे तो, अच्छे अगर वाई टी लगाएंगे। देखो अब देखो मैं आपको समझाता हूँ, जैसे हमने जैसे हमने ये टी यूज़ की है और मान के चलो इसके बीच में कम से कम दस फीट का गैप है ऐसे, तो यहाँ से पानी काफ़ी तेज़ आया, फिर वो पानी यहाँ पे लग के एकदम स्लो हो गया, धीरे धीरे पानी इस तक पहुँचा, धीरे धीरे आया और कचरा कुछ यहाँ इस बैंड पे रुक गया, कुछ आगे वाले बैंड पे रुक गया, जो एल्बो पे रुक गया। मेन कारण इसी टी से शुरू हो जाता है, क्योंकि ये पानी का प्रेशर पीछे जो फ्लो होता है काफ़ी तेज़, ये उसको धीरा कर देता है। धीमा करने के कारण वो पानी स्लो हो जाता है, कचरा स्लो हो जाता है, उसके बाद ये कचरा अलग अलग बैंड के पास ब्लॉक होना शुरू हो जाता है, क्योंकि थोड़े थोड़े कॉलर तो बचा रह जाता है उसके कारण, या क्योंकि पाइप डालते टाइम में इतना ध्यान रखना पड़ता है कि पाइप का कोई भी कॉलर बाहर को निकला हो, कोई थोड़ी सा भी किनारा बाहर ना निकला हो। देखो गाइस, मैं आप समझ चुके होंगे कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये बैंड, तो बैंड भी सबसे अच्छा है, इसकी कितनी आप कितना ही फ्लो कर दें, कितनी स्पीड से यहाँ से निकल जाएगा, ऐसे ही इस एल्बो में से निकल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। जो कचरा होगा, कचरा क्या होगा, इसमें से भी कचरा निकल जाएगा, कचरा इसमें से भी निकल जाएगा, ठीक है। तो गाइस मैं रिकमेंड करूँगा दोनों चीज़ लगा सकते हैं, इनमें से कोई वो नहीं है भी आप एल्बो ही लगाओ या बैंड ही लगाओ, ये दोनों चीज़ बेस्ट हैं, काफ़ी अच्छी हैं, कभी भी दिक्कत नहीं आती है ब्लॉक, क्योंकि मैं जब से लगा रहा हूँ, मैं एल्बो लगा रहा हूँ, बैंड कभी नहीं, ज़्यादातर ये यूज़ ही नहीं करता मैं। हाँ काफ़ी लंबाई हो तो यहाँ पे लंबाई ज़्यादा हो तो पे हम ये बैंड यूज़ कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर कम्प्लीटली हम बा, bathroom की जो सैनिटरी फिटिंग होती है नीचे वाली pvc फिटिंग, उसमें हम एल्बो ही लगाते हैं, कोई ज़्यादा नहीं होता। और टी के जगह हम वाई टी यूज़ करते हैं। सो गाइस आपको समझ तो लगी ही होगी कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था कि वाई टी ही सबसे बेस्ट रहती है। उसको 90 डिग्री बना लीजिए और पूरे अच्छे तरीके से वर्क लीजिए उसका। अगर टी लेते तो वो पानी का दबाव कम कर देता है, उसके बाद वो धीरे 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 कचरा जमना शुरू हो जाता है, फिर ब्लॉकेज का चांस पूरा का पूरा हो जाता है, 100% चांस ब्लॉकेज बन जाते हैं। तो क्योंकि पहले मैं भी करता था, बट मेरे को जब मालूम पड़ा इस चीज़ का, फिर मैंने ये चीज़ बंद कर दी। और आपको भी मैं बता रहा हूँ कि वाई टी सही रहेगी जहाँ पे भी आप यूज़ करते हैं। तो गाइस आपको मैंने बताया कि एल्बो और बैंड के अंदर क्या फ़र्क है, कोई फ़र्क नहीं होता है। हाँ कोई ज़्यादा बड़ा कचरा हो, लकड़ी वगैरह गाइस कहाँ से आ ही नहीं सकती है, छोटा मोटा ही कचरा हो सकता है, छोटा मोटा कचरा हमारा ऐसे ही निकल जाता है, चाहे बैंड लगा लो चाहे एल्बो लगा लो। तो गाइस मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और जो भाई चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करना बोलना। So thank you for watching this video.